अस्सलाम वालेकुम viewers R Ryk sports के साथ मैं Yusuf Khan Lashari. After a long time काफ़ी दिनों के बाद जो है वो आज वीडियो बना रहा हूँ। फाइनली जो है वो आज टाइम मिला था तो सोचा कि आप लोगों के लिए एक अपडेट शेयर कर दूँ। तो कल जो है ये न्यूज़ मैं गूगल पर पढ़ रहा था तो मुझे ये न्यूज़ जब मिली तो मैंने कहा सोचा कि आप लोगों तक भी ये ज़रूर जो है न्यूज़ शेयर की जानी चाहिए। तो पाकिस्तान के जो चार बड़े स्टेडियम्स हैं, जिनमें NATIONAL STADIUM KARACHI और इसके अलावा जो लाहौर स्टेडियम है और RAWALPINDI और मुल्तान स्टेडियम है, इसके हवाले से बड़े बड़े फ़ैसले कर लिए गए हैं पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की जानिब से। क्योंकि जैसा कि आप लोगों को मालूम भी है कि ICC CHAMPION TROPHY 2025 जिसकी मेज़बानी पाकिस्तान ने करनी है, तो उस हवाले से पाकिस्तान में जो नए स्टेडियम्स हैं वो बनाने पर भी गौर किया जा रहा है, लेकिन इसके साथ साथ जो पुराने स्टेडियम्स हैं उन पर भी काम जो है वो दोबारा जो है वो किया जाने का इम्कान ज़ाहिर किया गया है कि उनकी जो है वो मज़ीद रेनोवेशन की जानी चाहिए। तो इसमें सबसे पहली जो बात सामने आई है कि पाकिस्तान के ये जो चार बड़े स्टेडियम्स हैं इस हवाले से, तो उन्होंने जो वो ये फ़ैसला किया है कि यहाँ पर जो डिजिटल स्क्रीनिंग है वो लॉन्च की जाए चारों नए स्टेडियम्स में। यानी कि जिस तरह से आप लोग देखते होंगे जिस तरह से इंग्लैंड के स्टेडियम्स हैं या इंडिया के स्टेडियम्स हैं और ऑस्ट्रेलिया वगैरह, वहाँ पे वीआईपी किस्म की डिजिटल जो है वो स्क्रीनिंग होती है, तो उस किस्म की जो स्क्रीनिंग जो है वो लॉन्च अब की जाने वाली है इन चार बड़े स्टेडियम्स में। और इसके साथ साथ एक वीआईपी इंक्लूजर जो कि चारों स्टेडियम्स में मौजूद है, जिसमें तकरीबन 20 से 23 तक जो है वो चेयर्स मौजूद होती हैं, जिनकी अगर मैं बात करूं प्राइस की तो वो तकरीबन कोई 50,000 से लेकर 60,000 के करीब होती है पाकिस्तानी रुपीस में एक चेयर की, एक टिकट की प्राइस। तो उन पर जो है वो चेयर इंस्टॉलेशन की जा रही है, उनको मज़ीद जो है वो खूबसूरत बनाने के लिए नए जो है वो चेयर्स वहाँ पर लगाई जा रही हैं। और इसके साथ साथ एक और भी बड़ा फ़ैसला सामने आया है, वो RAWALPINDI स्टेडियम के हवाले से है कि RAWALPINDI स्टेडियम्स की जो रूफ़ है उसको लगाए जाने का इम्कान ज़ाहिर किया गया है 2024 तक। और मुझे नहीं पता कि ये न्यूज़ कितनी जो है वो सच है, लेकिन क्योंकि ये गूगल पर जिस तरह से न्यूज़ आती हैं मुख्तलिफ वेबसाइट्स पर, तो वो जो शेयर आगे मतलब वो करते हैं न्यूज़, तो मैं भी आप लोगों तक जो है वो न्यूज़ आगे शेयर करता हूँ। तो उन्होंने ये कहा है कि पाकिस्तान की एक मतलब वो हमेशा ही एक जो वेबसाइट है वो हमेशा ही तकरीबन 70% टू 80% जो वो न्यूज़ उनकी हमेशा ही कंफर्म होती है, करेक्ट होती है, बट कभी कभार जब उनकी न्यूज़ गलत भी साबित होती है। तो उस वेबसाइट पर मैं जब ये रीड कर रहा था तो उन्होंने RAWALPINDI स्टेडियम के हवाले से बड़ा ही एक डिटेल से बयान किया हुआ था कि उन जो RAWALPINDI स्टेडियम है उसकी रूफ़ पर भी काम किया जाएगा और इसके साथ साथ उसकी चेयर इंस्टॉलेशन पर भी काम किया जाएगा। और इसके साथ साथ जो KARACHI स्टेडियम है उसकी भी चेयर इंस्टॉलेशन के हवाले से जो वो फ़ैसला किया गया है। तो बहरहाल ये चार बड़े स्टेडियम के हवाले से एक बड़ा फैसला किया गया है कि चारों स्टेडियम्स के जो वीआईपी इंक्लूजन है वहाँ पर न्यू चेयर की इंस्टॉलेशन की जाए और इसके साथ साथ जो डिजिटल स्क्रीनिंग है वो भी लगाया जाए। तो ये एक जो न्यूज़ है सामने आई थी वो मैंने आप लोगों तक जो वो शेयर की है। I hope आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो यार चैनल कर दे सब्सक्राइब, वीडियो कर दो लाइक, कमेंट, शेयर करना मत भूलें। Thank you.